क्या internet computer का icp में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या इसका सपोर्ट जोन है, क्या इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर आप फ्यूचर प्रूफ कॉइन्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो सबसे अच्छा icp हो सकता है, क्योंकि फ्यूचर है वेब 3.0 का और ये 2021 से ही काम कर रहे हैं वेब 3.0 पे। सबसे पुराना कॉइन है जो कि वर्क कर रहा है इस प्लेटफॉर्म पे, तो कहीं ना कहीं जब वेब 3.0 का ट्रेंड आएगा तो सबसे ये आगे जा सकता है। इसके साथ ही इसका जो ब्लॉकचेन है वो सबसे फास्ट है, इसके ब्लॉकचेन का यूज़ केस भी बढ़ेगा बुल मार्केट में, जिससे इसके प्राइस में आपको अच्छा ग्रोथ देखने को मिलेगा। अब देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट 2023 से 2024 से ही स्टार्ट करी है, तो उनको फंडामेंटल किसी भी कॉइन या टोकन के समझ नहीं आते। उनको लगता है कि हम फंडामेंटल सिर्फ स्टॉक मार्केट में देखते हैं, पर ऐसा नहीं है। जैसे आप फंडामेंटल स्टॉक मार्केट में देखते हैं वैसे ही क्रिप्टो में भी होता है। हर एक कॉइन और टोकन का यूज़ केस है अगर वो जेन्युइन प्रोजेक्ट है। अगर उसका यूज़ केस नहीं है, अगर कोई उसका एक्टिव अपना प्रोजेक्ट नहीं चल रहा है या उसकी टीम अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करती, तो आप समझ जाएँ ये स्कैम कॉइन है और ये कभी भी डूब सकता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि इसकी ब्लॉकचेन इंपॉर्टेंट है, सबसे फास्ट ब्लॉकचेन है, वेब 3.0 पे काफ़ी देर से वर्क कर रहे हैं, इसलिए इन सब चीज़ों को हम देख के फ्यूचर प्रूफ दे के यहाँ पे अपनी बाइंग करेंगे। हालांकि इस वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे कि कहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ आप बाइंग करेंगे, शॉर्ट टर्म का लॉन्ग टर्म का आपका टारगेट क्या होगा। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अगर हम icp के ओवरव्यू की बात करें तो इसका करंट प्राइस आपको अठारह डॉलर का देखने को मिलता है, 6.2% का अपसाइड मूवमेंट है। अगर इसके हम मार्केट कैप की बात करें, ये आपको 8 बिलियन के ऊपर देखने को मिलता है। 24 आवर में इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम 319 मिलियन की है, 15% इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम पहले के कंपैरिजन बढ़ी है। सर्कुलेटिंग सप्लाई 461 मिलियन के देखने को मिलती है, जो कि वेरीफाइड है कॉइन मार्केट कैप की तरफ से। अब जो लोग भी बिगनर हैं उन लोगों ने किसी भी प्रोजेक्ट में ये चीज़ ज़रूर देखना है कि सप्लाई वेरीफाइड होनी चाहिए, अदरवाइज़ क्या हो सकता है, एक्चुअल सप्लाई कुछ होगी और डिस्प्ले पे सप्लाई कुछ होगी, इसलिए हम इसको चेक करते हैं। अगर इसके हम टोटल सप्लाई की बात करें, ये आपको 516 मिलियन का देखने को मिलता है। मैक्सिमम सप्लाई इन्फिनिटी है, मतलब टाइम टू टाइम मार्केट में इसकी सप्लाई आती रहेगी। अब अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो यहाँ पे आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहाँ विजिट करके आप इसके फंडामेंटल के बारे में डिटेल में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं लेटेस्ट अपडेट के लिए। अब आपने ट्विटर हैंडल को ज़रूर ज्वाइन करना है ताकि इसके ऊपर कोई अगर प्रोजेक्ट आ रहा है या इसका कोई इवेंट आ रहा है तो वो आपको पहले पता लग सके, जिससे आप प्रॉफिट बुक कर पाएंगे।
अब अगर इसके हम टारगेट की बात करें जिसके लिए हमने बाइंग करी हुई है, वो है हमारा साठ से सत्तर डॉलर का। ये जो आप देख रहे हैं सात सौ पचास डॉलर का, इसको अचीव करने में काफ़ी लंबा टाइम लगेगा। और ये जब हमने टारगेट अचीव करा था उस टाइम इस प्रोजेक्ट में काफ़ी चीज़ें पॉजिटिव थी। अब देखिए, जो लोग भी बिगनर हैं, इसकी हिस्ट्री को नहीं जानते, मैं उनको इन शॉर्ट में समझाता हूँ कि इसका जो प्राइस है ना वो सत्ताईस सौ डॉलर तक गया हुआ था और उस टाइम इसके इन्वेस्टर काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे। पर धीरे धीरे क्या हुआ, जैसे ही ये अपने पीक रेंज में गया, इसके इन्वेस्टर एग्जिट करना स्टार्ट हो गए। अब इन्वेस्टर के पास क्या होता है, कॉइन्स की होल्डिंग होती है। जब उन्होंने अपना एग्जिट लिया तो सेलिंग का प्रेशर आया, जिस वजह से इसका प्राइस डंप हुआ। पर जिस हिसाब से ये प्रोजेक्ट है, फिर से ये अपनी रिकवरी कर सकते हैं। मैं आपको हमेशा मिनिमम टारगेट बताता हूँ जो आप लेके चलेंगे बुल मार्केट में, जो कि हो सकता है सौ डॉलर का। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे और देखते हैं इसके चार्ट पैटर्न को। तो आप देख सकते हैं हमने ICP का डेली टाइम पर लिया हुआ है। डेली के अकॉर्डिंग देखें हमारी बाइंग इस लेवल पे हुई थी एकदम बॉटम पे, और उसके बाद से आपको कंटिन्यूसली रिकवरी देखने को मिली। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे गोल्डन क्रॉस फॉर्म हुआ है, उसके बाद से रिकवरी हो रही है मार्केट में। अब देखिए रिकवरी जब होती है ना तो आपको यहाँ पे बुल फ्लैग देखने को मिलते हैं, या फिर आप हायर हाई हायर लो कह सकते हैं। जब हमने ये वाला हायर हाई बनाया था तब मैंने आपको बोला कि अब असेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न फॉर्म हो रहा है, फिर आपको रिकवरी देखने को मिलेगी। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी, मैंने आपको ये लेवल बताया था दस डॉलर के अराउंड आपकी बाइंग होगी, क्योंकि जो हमारा प्रीवियस रेजिस्टेंस है वही हमारे लिए एज अ सपोर्ट एक्ट करेगा। तो हमारी एंट्री भी हो चुकी है। अब हमने प्रॉफिट बुक करना है, जिसमें क्या हुआ है, हमने अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया है। अगर हायर डाउनफॉल होता है तो हम इस लेवल को एज ए सपोर्ट रिटेस्ट कर सकते हैं। अगर आप लॉन्ग ओपन करना चाहते हैं तो आपके लिए जो आप करंट प्राइस देख रहे हैं ये भी बेस्ट रहने वाला है। आपने जो अपना एसएल है वो चौदह डॉलर का रखना है। और अगर हम आपके टारगेट की बात करें तो शॉर्ट टर्म में आप बीस डॉलर का, पच्चीस डॉलर का, तीस डॉलर तक का अपना टारगेट रख सकते हैं। और यही टारगेट बढ़ते बढ़ते बुल मार्केट में सौ डॉलर तक अपनी मूवमेंट देगा। फिलहाल अगर हम अपने ईएमए के अकॉर्डिंग देखें तो आप देख सकते हैं हमारे ईएमए का डायरेक्शन अभी भी आपको अपसाइड में देखने को मिलता है। और अगर हम चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे एक और बुल फ्लैग का पैटर्न फॉर्म होने वाला है, जिससे कि हमें बाईस डॉलर का टारगेट मिलेगा। तो आप इस तरह से अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। मैंने आपको एंट्री लेवल, टारगेट और एसएल तीनों चीज़ें बता दी हैं। मार्केट में आप देख सकते हैं वॉल्यूम इंक्रीज साइड में देखने को मिलता है, तो कहीं ना कहीं ICP में आपको अब अच्छी रिकवरी देखने को मिल सकती है। अगर आपने बॉटम में बाइंग करी हुई है, जब मैंने आपको बताया था 2.8 से लेके 2.9 के रेंज में, तो आपको अभी बाइंग की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके पास बिल्कुल भी ICP नहीं है तो आप करंट प्राइस पे बाई कर सकते हैं। तो होप आपके वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छे लगते हैं प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।